आईसे आज की वीडियो में बताने वाले हैं कि जो मारा Redmi Note 13 Pro Plus 5G Phone है तो Redmi Note 13 Pro Plus 5G Phone की सेटिंस पे जाकर जो मारे iPhone में animation speed है तो animation speed को आप कैसे increase कर सकते हैं Redmi Note 13 Pro Plus 5G Phone की सेटिंस पे जाकर Voice Echo Engine Conference aquell, और animation speed को कैसे increase कर पाएंगे, Redmi Phone में तो आज हम बताने वाले हैं कि animation speed and phone की speed को कैसे fast कर सकते हैं और कैसे phone की speed को increase कर सकते हैं Redmi phone में तो हम बताने वाल हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चाहं को like करें subscribe करें और साथ में bell icon दबाएन ना भूलें तो वीडियो स्टार्ट करें आपर देख सक्ते हैं कि phone के icons आइकन Nu हैं Simply आपको swipe करना है Swipe करती इन आइकन sum projections आपन हो जाएंगी simply settings पर open करती phone की settings आपन हो जाती है तो आपकी phone में जो भी animations की speed है तो animations की speed को increase कैसे कर सकते हैं and phone की speed को कैसे increase कर पाएंगे तो आप देख सकते हैं कि simply आपकी settings शो और यह तो आपको जाना होगा About Phone पे About Phone पे जाकर detail information settings पे जाना है इस पर tap करना 3-4 बार developer options आपकी phone की additional settings में open हो जाएगा फिर आपको additional settings पे जाना होगा, tap करती additional settings आपके phone में open हो जाएगी slide करती आपको developer options पे चले जाना है स्लाइड करना और स्केल सेटिंग्स पर जाना है जो भी विंडो एनिमेशन स्केल सेटिंग्स पर चले आना है तो आपके पास स्केल सेटिंग्स आ जाएगी यहां पर देख सकते हैं तो जो भी Windows Animation Scale है तो इसको off करना है, Transition Animation Scale को भी off कर देना है, Animator Duration Scale भी off कर देना है, फिर आपके बास मैं option आता है, Process Limit, तो जो भी limit होती है, उसको भी आपको no background कर देना, जिससे आपके झाल आपके फोण के animation speed आपके phone में increase जाएगे, और आप फोण की speed को fast कर सकते हैं, तो आ आत्मी बैल आइकों दवाने ना भूलें थैंक यो नेक्ट वीडियो के लिए इंतिजार करें वीडियो को शेयर करें थैंक वीडियो अच्लेगी तो